Hello, welcome you all to the PW nursing Wallah. कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing very well. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Aarogyam Batch में। तो मैं Ritu Pathak, your option gynae faculty. Already हमारे सेवन लेक्चर हो गए, आज हम एट्थ लेक्चर करने वाले हैं। अगर इससे पहले के लेक्चर्स आपने नहीं देखे हैं तो ऐप से जाके आप देख सकते हो, और अगर उसके नोट्स भी आपको चाहिए वो हमारे ऐप पे अवेलेबल है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास का क्या टॉपिक है, क्या हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं, क्या टारगेट होगा, वो सब हम पहले डिस्कस करेंगे, फिर क्लास को स्टार्ट करेंगे। आज का जो हमारा चैप्टर है, जो हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक, वो टॉपिक क्या है? umbilical cord. किसके बारे में पढ़ेंगे? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट umbilical cord, ठीक है। ये हमारा टारगेट है जिसे हम कवर करेंगे, और इस टारगेट में umbilical cord के बारे में जानने के साथ साथ आप क्या जानोगे, इससे रिलेटेड क्या एबनॉर्मेलिटी है और हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट कैसे है। यहां से हमारे norcet में या फिर हम जितने भी नर्सिंग के एग्जाम है उसको अगर टारगेट करें तो हम क्या थ्योरेटिकल कंटेंट यहाँ से पढ़े जिससे कि हमारे सारे एग्जाम के आए हुए क्वेश्चन हम कर पाए। तो वो हमारा टारगेट रहेगा आज की क्लास का। तो टारगेट आपको समझ में आ गया होगा कि टारगेट क्या है। टारगेट है हमारा इस टॉपिक को पढ़ के नर्सिंग के जो भी एग्जाम्स हो उसको क्रैक करने का, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं अपने क्लास की तरफ। umbilical cord, तो सबने नाम सुना होगा। Umbilical cord is also called, सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट umbilical cord को हम क्या बोलते हैं? umbilical cord को हम क्या बोलते हैं? Umbilical cord is also called as funis, also called as क्या बोलते हैं डियर? फ्यूनिस बोलते हैं, फ्यूनिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको? फ्यूनिस बोलते हैं umbilical cord को। दूसरा, आपको मैंने पहले ही बताया था umbilical cord का ओरिजिनेशन कहां से होता है, फॉर्मेशन और, अ, कहां से होता है umbilical cord का फॉर्मेशन, फॉर्मेशन या फिर आप बोल सकते हो ओरिजिनेशन कहां से है, origination of umbilical cord, origination of umbilical cord from the connecting stalk. ये डायरेक्ट एग्जाम में हिट करने वाला क्वेश्चन है। कहां से होगा डियर? कनेक्टिंग स्टॉक से क्या होता है? umbilical cord का फॉर्मेशन होता है। कनेक्टिंग स्टॉक आपने कब पढ़ा था? जब मैंने स्ट्रक्चर पढ़ाया था, ब्लास्टोसिस्ट पढ़ाया था, फिर मैंने बताया था कि देखो ये स्ट्रक्चर है जिससे क्या होता है umbilical cord का फॉर्मेशन, कनेक्टिंग स्टॉक वाला, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं what is the length of umbilical cord. Length of umbilical cord की लेंथ क्या होती है? umbilical cord की अगर हम लेंथ की बात करें तो नॉर्मल लेंथ जो है इसका आप बोलते हो, अगर एक सेलेक्ट करना हो तो 40 सेंटीमीटर, या फिर अगर हम रेंज में बोले तो सब में तो फिक्स नहीं होगा, एक हम एवरेज 40 से 45 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर हम बोलते हैं या 40 सेंटीमीटर हम बोलते हैं, एक एवरेज हो गया लेंथ। लेकिन अगर रेंज में पूछा जाए वो 30 से लेकर 100 सेंटीमीटर तक लेंथ हो सकता है।
ठीक है, ये सब फीमेल में वेरी करता है, सब में सेम नहीं होगा, किसी का थोड़ा कम किसी का ज्यादा, सब में वेरी करेगा, इसलिए रेंज जो है हम क्या लेते हैं 30 से 100 सेंटीमीटर। ये लेंथ ऑफ umbilical cord है। अगर हम umbilical cord में, ये जो umbilical cord है, इस umbilical cord के डायमीटर की बात करें, ठीक है, अगर हम इसके डायमीटर की बात करें तो बताओ डायमीटर ऑफ umbilical cord कितना होता है? डायमीटर ऑफ umbilical cord या फ्यूनिस आप बोल रहे हो, इसका डायमीटर कितना होगा? आप बोलोगे 1.5 सेंटीमीटर। कितना होगा डियर? 1.5 सेंटीमीटर क्या होता है diameter of umbilical cord. One, पंद्रह मत समझना, 1.5, 1.5 सेंटीमीटर इसका क्या हो गया? डायमीटर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं हम, what is the pH of umbilical cord? pH of umbilical cord बताओ पीएच कितना होगा? एसिडिक होगा, एल्कलाइन होगा? अरे भाई एसिडिक थोड़ी होगा, अगर बच्चे के पास में है तो वो क्या होगा? एल्कलाइन। कैसा होगा डियर? एल्कलाइन होगा। और अगर पूछा जाए कितना, 7.2। कितना होगा पीएच? 7.2। याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो चीजें मैं बता रही हूँ। पीएच कितना है, डायमीटर कितना है, लेंथ कितना है, इसे क्या बोलते हैं, कहां से ओरिजिनेट होता है, ये सब umbilical cord के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, umbilical cord के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट। umbilical cord कहां से अटैच होता है? तो आप बोलोगे umbilical cord normally, normally attach to the, attach to the centre of the placenta, centre of the placenta. Placenta के सेंटर से अटैच होता है कि अगर ये <clears throat> अम्बिलिकल, प्लेसेंटा है तो इसके सेंटर से, यहां से क्या अटैच होगा? umbilical cord. समझ में आ रहा है? सेंटर से क्या अटैच होता है? umbilical cord नॉर्मली अटैच होता है, या फिर बोल सकते हो umbilical cord normally attach to the centre of the placenta, या फिर यहाँ पे हम लिख सकते हैं और फीटल सरफेस। अगर आपसे पूछा जाता है maternal या फीटल, तो आप बोलोगे fetal surface of the placenta और fetal surface of the placenta. Fetal surface से नॉर्मली अटैच होता है, सेंटर से अटैच होता है umbilical cord. ठीक है, अब umbilical cord के बारे में अगर आपसे पूछा जाए तो umbilical cord में क्या प्रेजेंट हो, होते हैं? नॉट्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, umbilical cord में क्या प्रेजेंट होते हैं? नॉट्स प्रेजेंट होते हैं। एक तरह से देखा होगा आपने, इस तरह से umbilical cord क्या होता है? कॉइल्ड होता है। इसका वैसे डायग्राम नहीं है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? नॉट्स ऑफ होबेकॉन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं डियर? नॉट्स ऑफ होबेकॉन्स बोलते हैं। ये नोट्स ऑफ होबेकॉन्स होता है, जो इस तरह का कॉइल्ड होता है ना, umbilical cord कॉइल्ड स्ट्रक्चर में होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? नॉट्स ऑफ होबेकॉन्स बोलते हैं। या फिर जो नॉट्स होता है वो दो तरह का आप पढ़ते हो, ट्रू एंड फॉल्स। इसका डायग्राम मैं अभी दिखाऊंगी, true and false knots. True का मतलब हुआ एक्चुअल में अगर गांठ लगी हुई है, <coughs> ठीक है, एक्चुअल में अगर गांठ लगी है तो उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रू नॉट बोलते हैं। और गांठ नहीं लगी है, ये सिंपल है, लेकिन एक वेन इस तरह से निकला और यहाँ पे क्या हो गया, वाटसन जेली का कलेक्शन हो गया और ये इस तरह से क्या हो रहा है, अपीयर हो रहा है नॉट्स की तरह। तो इस टाइप के नॉट्स को हम क्या बोलते हैं, फॉल्स नॉट। फॉल्स नॉट का मतलब एक्चुअल में गांठ नहीं लगी है, लेकिन वहां पे क्या हुआ है, वाटसन जेली का कलेक्शन हो गया जो कि एक नोड टाइप का अपीयर हो रहा है, उस नोड को हम फॉल्स नॉट बोलते हैं। और जो ट्रू नॉट होता है वो एक्चुअल में umbilical cord में गांठ लग जाती है, जिसे ट्रू नॉट बोला जाता है। समझ में आ गया? और umbilical cord में जो फोल्ड्स होते हैं उस फोल्ड्स ऑफ हॉवेकॉन्स या नोड्स ऑफ हॉवेकॉन्स हम उसको बोलते हैं, ठीक है, या फिर हम फोल्ड्स ऑफ हॉवेकॉन्स बोलते हैं। तो ये समझ में आ गया आपको। यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, जो स्लिपरी सब्सटेंस या what is the slippery tissue present over the umbilical cord. Umbilical cord पे जो ये स्लिपरी टिश्यू प्रेजेंट होता है इसे हम क्या बोलते हैं, the slippery tissue over the umbilical cord, slippery tissue over the umbilical cord जो प्रेजेंट होता है उसे हम बोलते हैं Wharton jelly. Wharton's jelly, jelly like substance पूछा जाएगा क्वेश्चन, ऐसे भी पूछ सकते हैं, जो jelly like substance umbilical cord पे प्रेजेंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं, या फिर जो स्लिपरी टिश्यू प्रेजेंट होता है umbilical cord पे उस टिश्यू का नाम क्या है, वाटसन जेली, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आप याद रखोगे, ये वाला क्वेश्चन समझ में आया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। <coughs> अब डायग्राम देखते जाओ और एबनॉर्मेलिटी भी पढ़ेंगे क्योंकि umbilical cord इतना बड़ा नहीं है, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, स्वीट एंड शॉर्ट टॉपिक और बहुत अच्छा, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन क्या आए हुए हैं वो भी देखेंगे डायग्राम से। अब ये डायग्राम आइडेंटिफाई करो, ये जो मैंने डायग्राम दिया है इसको आइडेंटिफाई करो और बताओ क्या है। तो आप लोग umbilical cord तो है, हमें दिख रहा है ये umbilical cord है, लेकिन यहाँ पे आके इसमें गांठ लगी हुई है, नॉट लगा हुआ है, और इस नॉट को जो एक्चुअल में गांठ लगी है इसे हम क्या बोलते हैं डियर, इस इमेज को हम क्या बोलेंगे, ये कौन सा नॉट है, तो बोलोगे ये जो इमेज आपने दिखाया है इस इमेज का नाम है ट्रू नॉट. क्या है, ट्रू नॉट्स। समझ में आया? ट्रू नॉट्स में क्या होगा, एक्चुअल में ये गांठ लगी हुई आपको दिखाई जाएगी, तो एक्चुअल वाला क्या हो गया, सही में लगा है तो ट्रू लिख दो, इससे ज्यादा सिंपल और कुछ नहीं होगा, ट्रू नॉट. नॉट के बारे में मैंने आपको बता दिया था। नेक्स्ट इमेज में देखते हैं, ये देखो इस इमेज में आपको क्या दिख रहा है कि ये umbilical cord है और umbilical cord में यहाँ पे कुछ इस तरह का नोट टाइप का दिख रहा है। एक्चुअल में गांठ नहीं लगी है, लेकिन यहाँ पे वाटसन जेली का कलेक्शन हो गया जो कि एक नोट टाइप में अपीयर हो रहा है, और इसको हम क्या बोलते हैं डियर, फॉल्स नोट।
फॉल्स नॉट्स क्या बोलते हैं इसको हम? फॉल्स नॉट्स बोलते हैं। समझ में आ गया? जहां एक्चुअल में गांठ नहीं लगी लेकिन वॉटसन जेली का कलेक्शन हो गया है और वो एक नोट टाइप का अपीयर हो रहा है जिसे हमने फॉल्स नॉट बोला है। अब ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ये aiims दिल्ली का आया हुआ क्वेश्चन है, aiims दिल्ली का आया हुआ क्वेश्चन। आइडेंटिफाई द इमेज, आपको क्या करना है? आइडेंटिफाई करना है, आइडेंटिफाई द इमेज। बताओ कौन सा इमेज है, बताओ भाई। umbilical cord है, जब बच्चा बेबी को सेपरेट करते हैं मदर से, क्योंकि यही umbilical cord है जिससे बेबी क्या होता है, मदर से कनेक्टेड, प्लेसेंटा से कनेक्टेड रहता है। किसके थ्रू कनेक्टेड रहता है वो बेबी? वो बेबी जो है वो umbilical cord के थ्रू ही कनेक्टेड रहता है। समझ में आ रहा है? तो वो जो umbilical cord है, वो जो umbilical cord है उसको कट करते हैं जब बेबी हम डिलीवरी करते हैं, बच्चे को सेपरेट करते हैं। तो जब बेबी को सेपरेट किया जाएगा तो umbilical cord को काटोगे किससे? क्या एपिसियोटमी सीजर से काट दोगे? नहीं। अरे किससे काटोगे? उसे हम काटते हैं किससे? ये है कॉर्ड कटिंग सीजर, जो कि आगे से आपको दिख रहा है इस तरह का बना हुआ है, <coughs> सॉरी, तलवार की तरह। और जब भी सीजर होता है उसमें कोई लॉक नहीं होता। अगर ये इस टाइप का कोई फॉर्सेप भी होता तो फॉर्सेप में यहाँ पे लॉक होता है, बट सीजर में कोई लॉक नहीं होता है। हमें पता तो लग रहा है और ये दिख रहा है कि ये सीजर है। क्या है, किसका इमेज है ये? कॉर्ड कटिंग सीजर। हम क्या बोलेंगे? umbilical cord कटिंग, ये एक सीजर का इमेज है जिससे हम क्या करते हैं, इस कॉर्ड कटिंग सीजर से cut the umbilical cord, cut the umbilical cord को कट करते हैं। और यहां से भी aiims क्वेश्चन पूछ सकता है, या फिर आपके सीएचओ या फिर जो भी आप एग्जाम देने जा रहे हो वहां पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ध्यान से सुनना कि umbilical cord में जो हम फर्स्ट क्लैंप लगाते हैं कितने पे लगाते हैं, सेकंड क्लैंप लगाते हैं और थर्ड कट कहां से करते हैं। तो याद रखना यहाँ पे हम सबसे पहले फर्स्ट क्लैंप लगाएंगे फाइव सेंटीमीटर, सेकेंड क्लैंप लगाएंगे टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और इन दोनों के बीच से हम इन बिटवीन इसको क्या कर देंगे, बिटवीन इन दोनों के बीच से हम उसको काट देंगे। umbilical cord को कहां से काटेंगे, जो दो क्लैंप लगाया उसके बीच से umbilical cord को कट कर देंगे। थ्री पॉइंट फोर समथिंग कुछ आएगा आपका। तो अप्रोक्सीमेटली जो हम umbilical cord का लेंथ रिमेनिंग रहता है, जो umbilical cord का लेंथ कट होने के बाद रिमेन्स रह जाता है बच्चे के तरफ से, बच्चे की साइड से जो umbilical cord रिमेन रह जाएगा वो अप्रोक्सीमेटली फोर सेंटीमीटर रहेगा, अप्रोक्सीमेटली, क्योंकि मैंने बोला है थ्री पॉइंट फोर समथिंग रहता है, जिसे हम अप्रोक्सीमेटली फोर सेंटीमीटर लिख देते हैं, क्योंकि आपने देखा दो, दो क्लैंप लगाएंगे, ये umbilical cord है, ये बेबी है, और ये चलो यहाँ नहीं दिख रहा है, ये बेबी है, ठीक है, ये उसका umbilical cord है। तो आपने क्या किया, फाइव सेंटीमीटर पे एक क्लैंप लगा दिया, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ कितनी हो गई, फाइव सेंटीमीटर, एक क्लैंप लगाया। फिर आपने इसके आधे यहाँ पे ढाई सेंटीमीटर में फिर एक क्लैंप लगा दिया। फिर आपने क्या किया, इसके बीच से, इसके बीच से आपने काट दिया, तो ढाई तो ये हो गया, और इसके बीच ढाई का आधा कर दो तो कितना हो गया, ढाई का आधा कितना हो गया, अरे कर लो इतना तो कर लो, कितना one point two five something हो जाएगा। ढाई का कितना हो जाएगा, दो का इधर हो गया वन और पॉइंट फाइव का कितना हो गया टू फाइव, तो वन पॉइंट टू फाइव और पहले से ही था तो three point seven five something आ जाएगा, तो उसको हम क्या लिख देते हैं, फोर लिख देते हैं। समझ में आ गया? इसलिए मैंने बोला कि बच्चे की साइड से जो umbilical cord रिमेन रह जाएगा, इसकी लेंथ जो umbilical cord यहाँ पे बच गया बच्चे की तरफ से वो कितना हो जाता है, three point seven five something हो जाता है। इसकी वजह से हम बोलते हैं कि फोर सेंटीमीटर umbilical cord remains रहेगा एक नॉर्मल बेबी जो हुआ है। प्री टर्म में तो लेंथ हम ज्यादा रखते हैं, eight to ten centimetre foetus की साइड से आठ से दस सेंटीमीटर रखते हैं अगर प्री मेच्योर बेबी होता है, लेकिन अगर नॉर्मल टर्म पे बेबी होता है तो उसका कॉर्ड कटिंग लेंथ कितना होता है, फोर सेंटीमीटर। एग्जाम में पूछा जाता है कि कितने पे आप क्लैंप लगाओगे, नर्सिंग का क्वेश्चन, सेकंड क्लैंप कितने पे लगाओगे, कि कहाँ से इसे काटोगे, और कॉर्ड कटिंग लेंथ कितना, रिमेनिंग जो लेंथ होता है कॉर्ड कटिंग का वो कितना रह जाएगा, ये सब ये बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, जिसे आप ध्यान ही नहीं देते। ये बहुत छोटे छोटे और बहुत इजी क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि बहुत मैंने बोला बेस से भी आप सोच भी नहीं सकते, इतने इजी इजी क्वेश्चन पूछ देते हैं और उसमें भी बच्चे फंस जाते हैं क्योंकि वो पढ़ते ही नहीं है इन चीजों को। तो देखो ये हमारा काम है, हमारा काम है ना, देते हैं ना हम प्रोसीजर जब करवाते हो, कॉर्ड कटिंग के लिए क्लैंप देते हो, डॉक्टर्स कट करता है, सेपरेट करता है, तो आप सारी चीजें ऑब्जर्व करते हो, पूरा देखते हो, वहां पे असिस्ट करते हो, तो आपको पता होना चाहिए कितने पे एक्चुअल किया जा रहा है, ठीक है। इसलिए हमारे एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। चलो ये भी एग्जाम में आया हुआ, ये भी AIIMS ने डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, AIIMS दिल्ली का आया हुआ क्वेश्चन। ये आपको क्या दिख रहा है डियर, क्या है ये, यहां से देख रहे हो ये लॉक हो जाता है इस तरह से, तो ये क्या है, disposable, disposable cord clamp. Use बार बार यूज नहीं करना, डिस्पोजेबल का मतलब क्या है, एक बार यूज करके डिस्कार्ड कर देना है। तो जब क्लैंप लगाते हैं तो इसे हम क्या बोलते हैं, डिस्पोजेबल कॉर्ड क्लैंप। यहाँ पे ये लॉक वाला होता है, ये देख रहे हो, ये जो पार्ट होता है यहाँ पे क्या है, ये लॉक, यहाँ पे जैसे इसको वो कर देंगे इस वाले पार्ट में आके ये फिक्स हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ से निकलेगा नहीं, इस तरह का बना होता है ये, इस तरह का बना हुआ होता है, ठीक है। ये यहाँ पे आके क्या हो जाएगा, लॉक हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, फिर वहां से वो सेपरेट नहीं होगा, ठीक है। इसलिए क्या करते हैं, ये umbilical cord clamp, clamp करने के लिए हम यूज करते हैं, जो कि कैसा है, डिस्पोजेबल कॉर्ड क्लैंप है। चलो नेक्स्ट हम देखेंगे एबनॉर्मेलिटी ऑफ umbilical cord, ठीक है, umbilical cord की एबनॉर्मेलिटी देंगे। आपका होमवर्क एक मैं दे देती हूँ, वैसे मैं सारी एबनॉर्मेलिटी पढ़ाऊंगी, बट इस umbilical cord की एबनॉर्मेलिटी को आइडेंटिफाई करना है। Identify the abnormality of umbilical cord. ये आपकी आज की क्लास का एक होमवर्क वाला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। वैसे होमवर्क लास्ट में देना चाहिए, लेकिन आप पहुँचते नहीं हो वहाँ तक, आप देते नहीं हो आंसर, इसलिए मैं स्टार्टिंग में ही आपको क्या कर रही हूँ, क्वेश्चन का दे रही हूँ। क्वेश्चन की इस आगे मैं सारे डायग्राम्स पढ़ाने वाली हूँ आपको, लेकिन आप होमवर्क में इस डायग्राम को आइडेंटिफाई करना और बताना क्या इस umbilical cord में कोई प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम है तो इस टाइप की एबनॉर्मेलिटी को, umbilical cord को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, और क्या प्रॉब्लम होगा इससे। जो भी आपको इस umbilical cord या फिर नॉर्मल है, या जो भी आपको लगता है आप इसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिखोगे कि आज डे, आज जो क्लास अपलोड हुआ उसका क्वेश्चन ये है मैम और उसका आंसर ये है जो मुझे समझ में आया है, क्योंकि आगे मैं आपको सारी एबनॉर्मेलिटी पढ़ाने वाली हूँ। चलो तो हेडिंग लगा देना abnormality of umbilical cord, abnormality of umbilical cord. अब आप बोल रहे हो ये कब पढ़ेंगे, डायग्नोसिस एनएसटी कब पढ़ेंगे, लेबर कब पढ़ेंगे। अरे भाई सब पढ़ लेंगे, थोड़ा सा क्या रखना पड़ेगा, पेशेंस, सब्र रखना पड़ेगा। सब्र का फल मीठा होता है, एकदम से सीधा लेबर पे थोड़ी ना पहुँच जाएँगे आप। <coughs> सॉरी, वेरी वेरी सॉरी। चलो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि नॉर्मली जो umbilical cord होता है सेंटर से अटैच होता है, और इस डायग्राम में आपको क्या दिख रहा है भाई, प्लेसेंटा तो ठीक है, प्लेसेंटा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन umbilical cord कहाँ से है, उसके पेरिफेरी एज से जाके यहाँ से निकल रहा है umbilical cord, ठीक है। वैसे नॉर्मली कहाँ होना चाहिए umbilical cord को, नॉर्मली यहाँ से अटैच होना चाहिए था, सेंटर से अटैच होना चाहिए था, बट यहाँ पे जो umbilical cord है वो मार्जिन से अटैच है। तो इस टाइप की एबनॉर्मेलिटी को हम बोलते हैं बैटलडोर प्लेसेंटा। क्या बोलते हैं, बैटलडोर प्लेसेंटा, ठीक है, या फिर मार्जिनल प्लेसेंटा, या फिर हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल प्लेसेंटा। पता चल गया क्यों, डायग्राम भी दिखा दिया, बनाने की जरूरत है ही नहीं। इसमें क्या होता है, प्लेसेंटा, प्लेसेंटा देखो मार्जिनल बैटलडोर प्लेसेंटा या मार्जिनल प्लेसेंटा, इसमें होता क्या है, umbilical cord attach, umbilical cord attach to the margin of the placenta, to the margin of the placenta. जब umbilical cord placenta के मार्जिन से अटैच हो, पेरिफेरी एज से अटैच हो, then this type of abnormality, this type of placenta is called as marginal placenta, या फिर इसी प्लेसेंटा को हम क्या बोलते हैं, battledore placenta. This is the very important point, exam का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो स्टार मार्क कर लेना और आप लिख लेना इसको, क्योंकि ये एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आप इमेज की बात करो वो भी इंपॉर्टेंट है, या फिर अगर आप बात करो आ, इसके थेरेटिकल क्वेश्चन की, तो यहाँ से थेरेटिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है। बस सिंपल सा लाइन है कि जब umbilical cord मार्जिन से, प्लेसेंटा के मार्जिन से अटैच होता है तो उसे हम मार्जिनल प्लेसेंटा बोलते हैं, या फिर पेरिफेरी एज से अटैच होता है। क्लियर हो गया? चलो सेकेंड टाइप की एबनॉर्मेलिटी को देखते हैं। सेकेंड टाइप umbilical cord की एबनॉर्मेलिटी क्या है? ये umbilical cord की जो एबनॉर्मेलिटी है इसमें आपको दिख रहा है कि umbilical cord के वेसल्स पहले ही निकल गए, प्लेसेंटा में पहुँचने से पहले ही, प्लेसेंटा में पहुँचने से पहले ही अगर अम्बिलिकल वेसल्स डिवाइड हो जाते हैं then this type of placenta is called as furcate placenta. इस प्लेसेंटा को हम क्या बोलते हैं? फुरकेट प्लेसेंटा। समझ में आया? फुरकेट प्लेसेंटा में क्या होता है? When the umbilical vessels divide before reaching the placenta then this type of placenta is called as furcate placenta. कि प्लेसेंटा ये है और ये जो umbilical cord है डायरेक्टली यहाँ से अटैच होना चाहिए था, बट यहाँ से अटैच ना होके क्या होता है, पहले उसके वेसल्स इस तरह से निकलते हैं और फिर वो वेसल्स जाके प्लेसेंटा से अटैच होते हैं। तो इस टाइप के प्लेसेंटा को हमने क्या बोला? फुरकेट प्लेसेंटा। डेफिनेशन लिख लो, डायग्राम सामने है, मुझे लगता है आपको विद डायग्राम और डेफिनेशन के साथ चीजें एकदम क्लियर हो जाएगी। फुरकेट प्लेसेंटा का मतलब समझ में आ गया, when the umbilical vessels, when umbilical vessels divide, ramify का मतलब ही वही होता है, कभी-कभी ये वर्ड लिखते हैं, रेमिफाई का मतलब ही क्या होता है, divide. When the umbilical vessels ramify or divide before reaching the placenta, before reaching the placenta, when the umbilical vessels ramify or divide before reaching the placenta and then enter into the placenta, ठीक है, before reaching the placenta, placenta में पहुँचने से पहले ही umbilical vessels divide हो जाते हैं and then enter into the placenta, and then enter into the placenta, और फिर एंटर होते हैं into the placenta. तो इस टाइप के प्लेसेंटा को हम क्या बोलते हैं, इस टाइप की एबनॉर्मेलिटी को हम क्या बोलते हैं, फुरकेट प्लेसेंटा। जिस प्लेसेंटा में umbilical cord जो हमने नॉर्मली पढ़ा था सेंटर से अटैच होना चाहिए, हमने नॉर्मली यही पढ़ा था ना कि umbilical cord नॉर्मली सेंटर से अटैच होगा डायरेक्टली, लेकिन इस केस में क्या हो रहा है, प्लेसेंटा का जो umbilical cord है वो सेंटर में डायरेक्टली अटैच नहीं हो रहा है, पहले umbilical cord के जो वेसल्स हैं वो इस तरह से डिवाइड हो गए हैं और वो वेसल्स जाके umbilical cord से अटैच हो रहे हैं, तो इसीलिए हमने इसको क्या बोला, फुरकेट प्लेसेंटा। इसलिए इसमें पेपर लगा है जिससे कि आपको इसका जो पार्ट है वो इस तरह से दिख जाए। ये देखो कितना क्लियरली दिख रहा है ये इमेज में, तो मुझे लगता है सबसे अच्छे से। और फिर प्लेसेंटा में एंटर हो रहा है, पहले umbilical cord यहाँ से आया, इसके वेसल्स इस तरह से डिवाइड हुए और डिवाइड होके फिर ये जाके प्लेसेंटा से अटैच हुए, ठीक है, इस तरह से डिवाइड हो जाते हैं और फिर प्लेसेंटा में इस तरह से एंटर करते हैं। क्लियर है? <coughs> चलो, तो इस टाइप के प्लेसेंटा को हम क्या बोलते हैं, फुरकेट प्लेसेंटा।
<coughs> सॉरी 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 आप बोलोगे मैम क्या कर रहे हो ये, हमारे कान में हम सुनते रहते हैं ध्यान से और हमारे एकदम से आप तो हमें भी करवा दोगे वायरल। क्या करें, वायरल इतना चल रहा है, इतना चल रहा है, मैंने इतना रेस्ट किया तब भी वो आराम ही नहीं हो रहा, अब क्या करूँ। और इससे ज़्यादा तो छुट्टी ले नहीं सकते कि भाई चलो ठीक है आराम से रेस्ट ही करते रहते, फिर आप लोग कहाँ जाओगे, फिर सब्जेक्ट कैसे कंप्लीट होगा, फिर आगे और भी पढ़ना है सब कुछ, है ना। ये देखो इस डायग्राम में, इस प्लेसेंटा में देखो क्या हो रहा है। इस प्लेसेंटा के अंदर आपने देखा umbilical cord है, इसमें दिखाती हूँ मैं, umbilical cord है। umbilical cord के इस तरह से आपने देखे कुछ वेसल्स निकल रहे हैं, ठीक है, इस तरह से umbilical cord के वेसल्स निकल रहे हैं और ये जो वेसल्स हैं वो किसी लेयर से अटैच है। आपने देखा कि ये जो umbilical cord है वो डिवाइड हुआ है, umbilical cord डिवाइड हुआ है, फुरकेट में तो डायरेक्टली प्लेसेंटा में एंटर कर रहा था, बट ये जो प्लेसेंटा की एबनॉर्मेलिटी है इसमें umbilical cord के वेसल्स डिवाइड होते हैं, एमनियन जो लेयर है, लेयर से अटैच्ड होते हुए, इस लेयर से अटैच्ड होते हुए और फिर प्लेसेंटा में एंटर करते हैं। Then this type of abnormality is called as very very important most common velamentous placenta. इस टाइप की एबनॉर्मेलिटी को हम क्या बोलते हैं डियर? वेलामेंटस प्लेसेंटा, जो कि आपकी थर्ड टाइप की एबनॉर्मेलिटी है। हेडिंग लगाएंगे वेलामेंटस, वेलामेंटस प्लेसेंटा। देखो ये सारे जितने भी मैं बता रही हूँ umbilical cord की, इससे पहले मैंने आठ एबनॉर्मेलिटी पहले वाली क्लास में बताया था, वो आठों एबनॉर्मेलिटी किसकी थी? प्लेसेंटा में प्रॉब्लम था, वहां प्लेसेंटा में प्रॉब्लम था। यहाँ सब जो भी पढ़ रहे हो सब umbilical cord में प्रॉब्लम है, प्लेसेंटा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, umbilical cord में प्रॉब्लम है, उसका डिवीजन हो रहा है, उसके वेसल्स निकल रहे हैं, सारी प्रॉब्लम किसकी? umbilical cord की। तो कभी-कभी क्वेश्चन डायरेक्टली ये भी पूछ लिया जाता है कि बताओ इन सारी एबनॉर्मेलिटी में से कौन सी प्लेसेंटा की एबनॉर्मेलिटी है, कौन सी umbilical cord की एबनॉर्मेलिटी है। तो आपको क्या करना होता है, उसमें सेलेक्ट करना होता है। मैंने आपके लिए इजी कर दिया कि मैंने बिल्कुल सेपरेट कर दिया, प्लेसेंटा का अलग पढ़ाया, umbilical cord का बिल्कुल अलग पढ़ाया, जिससे आपको हमेशा याद रहेगा, ठीक है। तो वेलेमेंटस प्लेसेंटा में क्या होता है, the umbilical vessels ramify and divide and enter into the placenta along with the amnion layer, along with the fetal membrane. समझ में आ रहा है? तो लिख लो इसको और क्लियर हो जाएगा आपको। <clears throat> Velamentous placenta, when the umbilical vessels, when the umbilical vessels ramify and divide before reaching the placenta, before reaching the placenta, when the umbilical vessels ramify and divide before reaching the placenta and enter into the placenta, enter into the placenta along with amnion layer. And this type of placenta, जो कि मैंने क्या बताया हिंदी में एक बार और मैं अच्छे से समझा देती हूँ। जब प्लेसेंटा के अम्बिलिकल वेसल्स इस तरह से डिवाइड हो जाते हैं और प्लेसेंटा के अंदर एमनियन लेयर से अटैच होते हैं, मान लो ये एमनियन की लेयर है, ये प्लेसेंटा का जो अम्बिलिकल वेसल्स है वो डिवाइड हुआ है, तो अम्बिलिकल वेसल्स क्या होगा, इस लेयर से अटैच्ड होते हुए, इस लेयर से अटैच्ड होते हुए और फिर प्लेसेंटा तक पहुंचेगा। फुरकेट में डायरेक्टली एंटर हो रहा था, वेलेमेंटस में क्या होता है, डिवाइड होता है एमनियन लेयर में अटैच्ड होते हुए और फिर प्लेसेंटा में जाता है। वो चीज इस डायग्राम में बहुत अच्छे से है। यहाँ पे भी है कि अम्बिलिकल वेसल्स क्या हुआ है, इस डायग्राम में भी देख सकते हो umbilical cord का ये जो वेसल्स है इस तरह से डिवाइड हुआ है, ठीक है, और ये डायरेक्टली प्लेसेंटा में नहीं जा रहा, पहले एमनियन लेयर से अटैच है। ये जो लेयर है ये लेयर एमनियन लेयर है, देख सकते हो आप, ये एमनियन लेयर है, इस लेयर से अटैच होते हुए फिर प्लेसेंटा में जा रहा है। देखो इस तरह से सारे जा रहे हैं प्लेसेंटा में ही, सब जा रहे हैं प्लेसेंटा में, लेकिन क्या हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं डियर, ये इस तरह से इस मेम्ब्रेन से अटैच्ड होते हुए फिर प्लेसेंटा, ये प्लेसेंटा है, यहाँ पे ये प्लेसेंटा है, इस प्लेसेंटा में इस मेम्ब्रेन से attached, when the umbilical cord के वेसल्स डिवाइड हुए and enter into the placenta along with the amnion layer, इस लेयर से अटैच्ड होते हुए फिर प्लेसेंटा में एंटर हुए, then this type of abnormality. दोनों ही जो डायग्राम बना हुआ है वो किसका है, वेलेमेंटस का है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना है आपको। समझ में आ गया, क्लियर हो गया, इमेज भी बता दिया, डेफिनेशन भी बता दिया। तो एक चीज में इतना समझो तभी आगे की चीजें मैं और अच्छे से समझा सकती हूँ कि क्या प्रॉब्लम होता है, कैसे होता है, ये सब हम एमसीक्यूज प्रैक्टिस में अच्छे से समझेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट, ये देखो इसमें आपको क्या दिख रहा है, इसमें क्या दिख रहा है बताओ, इसकी जो एबनॉर्मेलिटी है, इस एबनॉर्मेलिटी में आपको क्या दिख रहा है। अभी मैंने कितनी एबनॉर्मेलिटी 3 बताई है, 4 देखो, फोर्थ नंबर है वासा प्रीविया। फोर्थ नंबर क्या है डियर, वासा प्रीविया। वासा प्रीविया में क्या होता है, जो umbilical cord, ये देखो umbilical cord बच्चे से निकल रहा है, बिल्कुल ठीक है यहाँ तक, लेकिन हमने देखा यहाँ से ये डिवाइड होने लग गया। Same velamentous insertion of cord ही क्या होता है, यहाँ से इस तरह से डिवाइड होता है और पूरा का पूरा डिवाइड होके present in front of the presenting part, present in front of the presenting part and then enter into the placenta, then this type of abnormality is called as vasa previa. <coughs> Sorry, तो वासा प्रीविया में क्या होता है, जब umbilical cord के वेसल्स डिवाइड होते हैं और डिवाइड होके कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, जो बच्चे का प्रेजेंटिंग पार्ट होता है उसके आगे प्रेजेंट होते हैं, या फिर overlying the internal os of the cervix, या फिर क्या करते हैं, ओवरलाइंग करते हैं internal os of the cervix को, इस तरह से। और ये है प्लेसेंटा, ये प्लेसेंटा है। देखो प्लेसेंटा में कहाँ से एंटर हुआ, पहले डिवाइड हुआ, in front of the presenting part present है, internal os of the cervix को ओवरलाई कर रहा है। इस टाइप के प्रेजेंटेशन को हम क्या बोलते हैं, वासा प्रीविया। जैसे आप प्लेसेंटा प्रीविया से याद रखते हो कि placenta into the lower uterine segment, वैसे ही वासा प्रीविया से याद रखना जो umbilical cord के वेसल्स होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होता है, in front of the presenting part of the foetus और overlying the internal os of the cervix. इस केस में हम कभी भी, कभी भी पीवी नहीं करेंगे, या फिर अगर हम डिलीवरी भी करेंगे तो कौन से, कैसे डिलीवरी करेंगे, क्या नॉर्मल कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जैसे ही आप करोगे मेम्ब्रेन रप्चर होगा, umbilical cord के वेसल्स रप्चर हो जाएँगे और बच्चे को डिलीवर करने से पहले बच्चे की डेथ हो जाएगी, क्योंकि प्लेसेंटा से इसका सप्लाई बंद हो जाएगा। समझ में आया कि जब भी हम नॉर्मल करेंगे तो हम इसको नॉर्मल करेंगे ही नहीं, नॉर्मल हो ही नहीं सकता। जब भी ये आइडेंटिफाई होता है हम सिजेरियन करते हैं। और मान लो कि इसका ये रप्चर हो गया, उसका मेम्ब्रेन रप्चर हुआ और यहाँ से अम्बिलिकल वेसल्स रप्चर हो गए, तो किसकी डेथ हो जाएगी, मदर की या फीटस की? मदर की वेजाइना से बहुत ज्यादा एक्सेसिव ब्लीडिंग होगा। अगर कॉर्ड रप्चर कर रहा है, मेम्ब्रेन रप्चर कर रहा है, तो क्या होगा, ब्लीडिंग होगा, वेजाइनल ब्लीडिंग होगा। और वेजाइनल ब्लीडिंग की वजह से किसकी डेथ होगी, मदर पे इफेक्ट जाएगा या फीटस पे, फीटल डिस्ट्रेस होगा या maternal डिस्ट्रेस होगा। तो याद रखना जब umbilical cord के वेसल्स रप्चर होते हैं तो यहाँ पे फीटस का ब्लड लॉस होता है, और फीटस का ब्लड लॉस होने की वजह से फीटल डिस्ट्रेस होता है, फीटल डेथ होता है। मदर पे इफेक्ट नहीं जाएगा, मदर को प्रॉब्लम नहीं होगी, मदर के बच्चे को प्रॉब्लम होगी, मदर के बच्चे की डेथ हो जाएगी, इस फीटस की डेथ हो जाएगी डिस्ट्रेस होने की वजह से, ब्लड सप्लाई जो था प्लेसेंटा से वो कट होने की वजह से। समझ में आ गया वासा प्रीविया क्या है? तो चलो लिख लो इसका डेफिनेशन। <coughs> सॉरी, वासा प्रीविया में क्या बोला मैंने, वासा प्रीविया में क्या होता है, when the umbilical cord vessels, umbilical vessels ramify and divide, when the umbilical vessels ramify or divide <coughs> in front of the presenting part, in front of the presenting part और overlying the internal os of the cervix, overlying the internal os of cervix. तो इस टाइप की एबनॉर्मेलिटी को हम क्या बोलते हैं dear? Vasa previa. When the umbilical vessels ramify और divide in front of the presenting part, overlying in front of the presenting part, overlying the internal os of the cervix, then this type of abnormality is called as vasa previa. और वासा प्रीविया का अगर पूछा जाए मैनेजमेंट बताओ क्या करोगे इसका, क्या करना चाहिए इसमें, what is the mode of delivery, what is the mode of delivery. अगर आपको पता चला है कि वासा प्रीविया है तो आप बोलोगे अगर पता चल गया हमें मोड ऑफ, अ, वासा प्रीविया है तो कुछ दिक्कत ही नहीं है, हमें क्या करना होगा, हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें L S C S caesarean section ही यहाँ पे चॉइस ऑफ ट्रीटमेंट रहता है और कोई मोड हम यहाँ यूज नहीं करेंगे। अगर आपसे डायग्नोसिस से पूछा जाता है कि आप पता कैसे लगाओगे कि ये है, फीमेल को क्या होता है, ब्लीडिंग होता है, तो फिर हम यहाँ पे कंफर्मेशन जो करेंगे वो डॉपलर से करेंगे, डॉपलर से करेंगे, डॉपलर स्टडी करवाएँगे और डॉपलर स्टडी से हमें पता चल जाएगा कि वासा प्रीविया है या क्या। ठीक है, ठीक है, तो वासा प्रीविया समझ में आ गया। चलो ये होमवर्क है, ये होमवर्क है, दो होमवर्क हो गया आज की क्लास में। एक मैंने क्लास के स्टार्टिंग में होमवर्क दिया था इमेज को आइडेंटिफाई करने का, और ये आपका होमवर्क है दूसरा कि इस इमेज को आइडेंटिफाई करना, और आज ही की क्लास में मैंने आपको पढ़ाया है कि ये इमेज क्या है। ठीक है, ये होमवर्क करने से पहले मैं आपको एक चीज और बता देती हूँ। वासा प्रीविया हो गया, चलो तो इसमें देख लो और क्या होता है, एकॉर्डिया, एक और एबनॉर्मेलिटी पढ़ लेना, एकॉर्डिया। कितनी एबनॉर्मेलिटी पढ़ ली आपने, फोर पढ़ ली, अभी फाइव नंबर की पढ़ लेना। फाइव नंबर की क्या है, एकॉर्डिया, मतलब एब्सेंट कॉर्ड। अगर umbilical cord एब्सेंट होता है, absent umbilical cord is called as acordia, acordia. Sixth number में पढ़ना लॉन्ग कॉर्ड। लॉन्ग कॉर्ड क्या होता है, जब umbilical cord की length, when the length of umbilical cord, length of umbilical cord is more than equal to 100 centimeter, then it's called as long cord. And what is the complication? अगर आपसे पूछा जाता है कि बताओ हमें what is the complication, complication क्या होता है लॉन्ग कॉर्ड का, तो आप सबसे पहले नंबर पे बताना कि लॉन्ग कॉर्ड जब इतना लंबा कॉर्ड हो जाएगा तो फीटस की गले में यू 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 दो तीन बार ज्यादा होगा तो क्या होगा, फीटस यू यू घूमता रहेगा, यूट्राइन कैविटी में यू यू घूमता रहता है तो क्या होता है, उसकी गर्दन में कॉर्ड पूरा का पूरा घूम जाएगा, जिसे हम बोलते हैं entanglement, entanglement of umbilical cord, Entanglement of umbilical cord around the fetal, around the fetal neck. Entanglement of umbilical cord around the fetal neck. दो तीन बार यू राउंड हो जाएगा, जो एक लॉन्ग कॉर्ड का कॉम्प्लिकेशन होता है। और दूसरे कॉम्प्लिकेशन की बात करें तो इतना लंबा कॉर्ड होगा तो वो एकदम से जैसे ही मेम्ब्रेन रप्चर होगा, सारा का सारा बच्चा आने से पहले umbilical cord बाहर आ जाएगा प्रेशर से। तो क्या बोलेंगे हम उसे, जल्दी से बताओ, कॉर्ड प्रोलैप्स। कॉर्ड प्रोलैप्स ये क्या होता है, कॉम्प्लिकेशन होता है लॉन्ग कॉर्ड का। वहीं पे अगर मैं बताऊं शॉर्ट कॉर्ड, शॉर्ट कॉर्ड की वजह से क्या होगा, when the length of umbilical cord, length of umbilical cord is less than 30 centimeter, less than 30 centimeter, then it's called as short cord. और शॉर्ट कॉर्ड का कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, जैसे ही बच्चा थोड़ा सा मूव करेगा umbilical cord वहां से सेपरेट हो जाएगा, एंटीपार्टम हैमरेज हो जाएगा, इंट्रा बच्चे का ग्रोथ नहीं हो पाएगा और फीटल डेथ होने का चांस है, फीटल डेथ होने का चांस है, ठीक है, क्योंकि umbilical cord सेपरेट होगा तो क्या होगा, एट लास्ट बच्चे की डेथ हो जाएगी क्योंकि उसको सप्लाई नहीं मिलेगा। समझ में आया? तो ये क्या होता है, शॉर्ट कॉर्ड का कॉम्प्लिकेशन होता है। तो ये सेवन एबनॉर्मेलिटी मैंने umbilical cord में और एट मैंने पहले वाली क्लास प्लेसेंटा की बताई, टोटल फिफ्टीन एबनॉर्मेलिटी तो of the umbilical cord and placenta, पूरी पंद्रह एबनॉर्मेलिटी प्लेसेंटा और umbilical cord की बता रखी है, जिसे आप अच्छे से पढ़ना, ठीक है। वासा प्रीविया भी हो गया। इस इमेज को आइडेंटिफाई करके कमेंट बॉक्स में लिखना है कि इमेज नंबर वन और इमेज नंबर टू क्या है। चलो, तो समझ में आया umbilical cord के बारे में। आई थॉट umbilical cord अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा, what is the pH, what is the diameter, what is the length, what is the abnormality, और इमेज बेस्ड में सारी चीजें हमने अच्छे से डिस्कस किया है, तो आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। इसका नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप हमारे ऐप पे जाके नोट्स भी ले सकते हो, जो मेरा हैंड रिटन यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, ठीक है। डायग्राम्स भी साथ साथ आपको वहां से मिल जाएगा। Thank you so much for joining the session. मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.